नमस्कार दोस्तों, आज एक ऐसी रहस्यमय घटना की कहानी आप लोगों के सामने लेकर आ गया हूं कि जिसको सोच सोच कर मैं खुद परेशान हो रहा हूं। सावन का महीना अभी अभी गया है। सावन के महीने में ज़्यादातर लोग कांवड़ यात्रा के लिए निकलते हैं। कांवड़ यात्रा जिन लोगों को नहीं समझता उनको मैं बता दूं होती क्या है। जैसे मान लो आप, अ, उत्तर प्रदेश में रहते हैं, किसी गांव में रहते हैं, आपके उस गांव के कोई आसपास कोई पुराना शिव मंदिर है तो सभी लोग अपनी कांवड़ में जल भरकर एक यात्रा में निकलते हैं, उस शिव मंदिर तक जाते हैं और शिवलिंग के ऊपर वो जल चढ़ाते हैं। जल गंगा जल होता है, पवित्र नदियों से लिया हुआ जल होता है, और जब जल ले रहे होते हैं तब भी पूजा की जाती है। मतलब ये एक अलग ही प्रोसेस है जो बहुत सारे लोग बहुत अच्छे से जानते हैं, तो इसकी हम इन डेप्थ डिटेल में नहीं घुसेंगे। ये घटना कांवड़ यात्रा के दौरान घटी हुई घटना है, कांवड़ यात्रा के वजह से नहीं, इसलिए हम इसकी डिटेल में नहीं जाएंगे। तो ठीक है भाई, एक ज्योति प्रकाश नाम का लड़का जो कि उड़ीसा के एक गांव में रहता था, वो हमेशा से देखता था कि यार कैसे बड़े उम्र के लोग जो हैं, मम्मी पापा अंकल आंटी, ये लोग हमेशा जब उनका मन पड़ता है यार कावड़ उठाते हैं और मंदिर की तरफ निकल पड़ते हैं। मतलब हर सावन में हम छोटी उम्र के लोग क्यों नहीं जा पाते हैं। हमेशा अपने दोस्तों से बात करता था कि यार जिस दिन बस चलेगा ना उस दिन ज़रूर अपन लोग अपने ग्रुप की कावड़ यात्रा लेकर निकलेंगे, और घर वाले चाहे जितना भी मना कर ले फिर रुकेंगे नहीं। इस सावन में ज्योति प्रकाश, अ, ट्वेल्थ क्रॉस कर चुका था और एटीन प्लस था, और इसका बहुत मन था इस बार करने का। इसने अपने दोस्तों से बात की और दोस्तों ने सभी ने हामी भर दी। और हैरान होने वाली बात ये थी, दोस्तों के घर वालों ने ही बोल दिया कि हाँ बच्चों जाओ तुम कावड़ यात्रा लेकर। अब जिस गांव में ये लोग रहते थे वहां से लगभग ढाई घंटे की वॉकिंग डिस्टेंस पर एक बहुत ही पुराना शिव मंदिर। कहते थे कि तीन सौ साढ़े तीन सौ साल पहले ये मंदिर यहाँ पर किसने बनाया किसने नहीं पता नहीं चला। मतलब एक रात पहले यहाँ पर मंदिर नहीं था और सुबह उठकर यहाँ पर आए तो वो मंदिर वहाँ पर आ गया था। तो एक तरीके से कहते थे कि एक चमत्कारिक मंदिर है। तो यहाँ पर बहुत लोग कावड़ यात्रा लेकर पहुँचते थे और बहुत सारे लोग नहीं भी पहुँच पाते थे। कहा जाता है कि भगवान शिव की अगर इच्छा है कि ये व्यक्ति कावड़ लेकर मुझ तक आए, वही आ पाएगा, सब लोग नहीं। तो ठीक है भाई, इन लोगों ने भगवान शिव से प्रार्थना की और बोले कि हम भी आ रहे हैं आपके दरबार में, हमें बीच रास्ते से लौटाना मत महादेव। उठाए इन लोगों ने अपने अपने कावड़ और दोपहर के टाइम तीन बजे के आसपास अपने गांव से निकल पड़े। ग्रुप के लड़के, ज्योति प्रकाश के ग्रुप के लड़के सब लोग। बढ़िया, अब जहाँ पर इन लोगों को नदी मिलनी थी वो नदी मिली, वहाँ पर अपने अपने कावड़ में इन लोगों ने जल भरे हैं, पूजा किए हैं। वहाँ पे बहुत टाइम निकल गया और अब लगभग पाँच बज गए। यार एक्चुअल में इनको साढ़े पाँच मुश्किल से छः बजे तक मंदिर पहुंच जाना था, लेकिन इम्पॉसिबल था ये तो। पाँच बजे ये लोग प्रॉपरली अपनी यात्रा शुरू किए हैं और अब इनको पूरे पूरे दो घंटे लगने थे और सात बजे के आसपास ये लोग मंदिर पहुंचे।
मंदिर पहुंचे तो कोई बड़े ने बताया कि बच्चों आज संडे है, संडे को तुम कावड़ यात्रा करके आए हो, जल चढ़ाओगे तो उससे ज़्यादा बेटर है कि एक रात रुक जाओ और कल जल चढ़ा देना। कल सोमवार का दिन है, सावन सोमवार है, बहुत अच्छा होगा ये तो। बच्चों ने भी सोचे कि यार हाँ यार ये तो बिल्कुल सही बोल रहे हैं, एक काम करते हैं। दरअसल जिस गांव में ये लोग कावड़ यात्रा लेकर आए थे, इस गांव में ये जो अपना ज्योति प्रकाश है ना, उसके मामा जी का घर था। तो इसने अपने मामा जी को फ़ोन लगाया और मामा जी से पूछा, मामा जी हम लोग करीबन बारह लोग हैं ग्रुप में, तो कैसा करें, आज हम रुकने की कोशिश कर रहे हैं, आज हम रुक गए तो कल अगर हमने शिवलिंग में जल चढ़ाया तो बहुत अच्छा होगा, तो कहाँ रुक जाएं? तो मामा जी ने बोले कि एक काम करो बच्चों, तुम लोग अभी देखो घर तो अपना परिवार के हिसाब से छोटा घर है, इतने लोग यहाँ पर तो ठहर नहीं सकते, तुम लोग डैम के पास चले जाओ। जो मतलब जिस रास्ते से तुम आए हो उस रास्ते में तुम्हें एक डैम दिखाई दिया होगा, उस डैम के पास तुमको लॉज वगैरह मिल जाएंगे या फिर समझ लो गेस्ट हाउस जैसे ज़रूर मिल जाएंगे। मेरा नाम ले लेना, मुझे लोग बहुत अच्छे से जानते हैं, एक बार मैं फ़ोन भी कर देता हूँ, कोई टेंशन नहीं रहेगी। ये खुश हो गया ज्योति प्रकाश, बहुत खुश हो गया। मामा को thank you thank you बोला, फ़ोन काट के अपने सारे दोस्तों को बताया कि मामा ने ऐसा अपना जुगाड़ करा दी है, अपने को डैम के पास जाना पड़ेगा और वहाँ पर अपन स्टे कर सकते हैं। इस ग्रुप में एक लड़का था जो कि इस इलाके को जानता था, डैम वाले इलाके को बहुत अच्छे से जानता था, उसे पता था कि वहाँ का एक पुराना गेस्ट हाउस कैसा है। वो ज्योति प्रकाश और बाकी के दोस्तों से तुरंत कहता है, इस लड़के का नाम हम कुछ रख देते हैं, ज्योति ने बताया नहीं उसका नाम, लेकिन हम इसका नाम प्रदीप रख देते हैं। प्रदीप सारे ग्रुप के लोगों से कहता है कि देखो मैं इस जगह के बारे में बहुत अच्छे से जानता हूँ और मेरा ये कहना है कि हमें उस गेस्ट हाउस की तरफ नहीं जाना चाहिए। ग्रुप के सारे लोग बोलते हैं क्यों यार, ज्योति के मामा ने इतने अच्छे से जुगाड़ा करवा दिए हैं, अब तो जाने से क्यों मना कर रहा है? तो प्रदीप बताता है भाई मैटर ये है कि मैंने सुना हूँ कि उस गेस्ट हाउस के पास एक यक्षिणी घूमती है जो बहुत ही ज़्यादा ताकतवर है और जो कोई भी व्यक्ति जीवन में एक भी पाप किया रहता है उसको पकड़ती है, उसके पूरे शरीर का खून चूस लेती है और उसे तुरंत ही हड्डी का ढांचा बना देती है और सामने वाला इंसान पाँच सेकंड भी उस यक्षिणी से सामना करने के बाद जिंदा नहीं रह सकता, अगर उसने पाप किया है तो। और देखो हम तो कलयुगी बच्चे हैं ना, हमको कैसे मालूम कि हमने सारे पुण्य ही किए हैं, कोई भी पाप नहीं किए। <laughs> ये बात सुन के उसकी ऐसे हंसने लगते हैं लोग, बोलते हैं कि तू क्या बात कर रहा है भाई, तेरा दिमाग जगह पे है कि नहीं? ये यक्षिणी, भूत, प्रेत, पिशाचनी, ये सब मनगढ़ंत कहानियां होती है, इनका सच्चाई से कोई भी लेना देना नहीं है। गेस्ट हाउस के पास यक्षिणी क्या करेगी भटक के? और वैसे भी अगर है भी, मान लेते हैं एक परसेंट, तो हम तो भगवान शिव के दरबार में आए हुए हैं, उनकी आराधना करने के लिए आए हैं, कावड़ यात्रा लेकर आए हैं, तो हमें क्यों वो यक्षिणी परेशान करेगी, हमारे ऊपर क्यों वार करेगी? ये सारे भूत प्रेत पिशाच तो महादेव के भक्त हैं, फिर से प्रदीप कहता है, वही तो मैं बात कह रहा हूं, भले ही से वो महादेव के भक्त होते हैं, लेकिन तुम समझ नहीं रहे हो, जिसने पाप किया होगा उसका यक्षिणी बैंड बजा कर रख देगी, हालत खराब कर देगी भाई। पांच सेकंड से भी ज्यादा कोई जिंदा नहीं बच पाएगा उस यक्षिणी से मिलने के बाद। और हो सकता है कि हम सबके सब पापी हो और कल का सूरज हम देख ही ना पाए। बेहतर है कि हम लोग गेस्ट हाउस तरफ नहीं जाते हैं, ये मंदिर है ना, यहीं प्रांगण में बढ़ियापन सो जाते हैं यार। अपने पास बढ़िया ये गमछे भी हैं, डालते हैं सो जाते हैं। भक्ति करने के लिए आए हैं ना, हमको लग्जरी लाइफ क्यों चाहिए। ज्योति प्रकाश कहता है, भाई तुझे समझ में आ रहा है तू क्या बोल रहा है? सावन का महीना है, बारिश लगातार हो रही है, अगर हम लोग यहाँ पर रुक गए प्रांगण में, चल अपन कुछ बिछा के सो भी जाते हैं, बारिश नहीं होगी इस बात की क्या गारंटी है? बहुत ज़्यादा बारिश हो गई तो फिर क्या? ये पहली बार तो है नहीं ना कि हम सब लोग ग्रुप में घूमने फिरने के लिए निकले हैं। किसी की तबीयत खराब हो गई ना, घर वाले बैंड बजा देंगे, हालत टाइट कर देंगे और सबसे पहले मेरा नाम आएगा, क्योंकि इस ग्रुप को मैं लीड कर रहा हूँ, तो मेरी बात मानी जाएगी। हम लोग मंदिर के प्रांगण में नहीं, मामा जी ने जिस गेस्ट हाउस के बारे में बताया है वहीं पर स्टे करेंगे। कौन कौन तैयार है मेरे साथ, हाथ ऊपर करो। ज्योति प्रकाश ने तुरंत ये कहा। सभी लोगों ने हाथ खड़े कर दिए, सिर्फ प्रदीप को छोड़कर। प्रदीप ने बोला, अब मैं भी क्या करूं यार, चलता हूं तुम लोगों के साथ, अब दोस्त भी तो ऐसे पाला हूं मैंने। प्रदीप बहुत अच्छे से जानता था कि इस जगह का क्या सीन शॉट है, शायद कोई और विश्वास करने की कोशिश कर नहीं रहा था। ठीक है, ये लोग निकल पड़े मंदिर के प्रांगण से उस गेस्ट हाउस की तरफ। थोड़ी देर बाद पहुंच गए। जैसे गेस्ट हाउस में पहुंचे तो यहां पर काम करने वाला केवल एक ही मैनेजर, मामा जी का नाम बताया गया और इन लोगों को वहां पर स्टे करने की परमिशन मिल गई। छोटे गांव का गेस्ट हाउस है तो रेगुलरली यहाँ पर कोई भी बड़ा आदमी आता जाता नहीं है। मामा जी बड़े आदमी है, वैसे भी मामा जी के रेफरेंस से आए हुए हैं, रुकना बहुत ईजी है और बच्चे तो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड, अरे भाई गेस्ट हाउस में रुकेंगे। गेस्ट हाउस का छोटी जगहों में एक अलग ही क्रेज़ होता है, आप लोगों को पता होगा। मतलब अगर वहाँ पर आप बोलो ना छोटी जगहों में कि भाई हम गेस्ट हाउस में रुके तो आपका रुतबा दिखता है दुनिया के सामने। तो ठीक है, बच्चे तो एक्साइटेड थे। एकमात्र मैनेजर था, उसने रूम का जुगाड़ करा दिया, रूम का नाम वाम लिख दिया और बोले देखो बच्चों, तुम लोग बहुत कम उम्र के हो, वैसे ट्वेल्थ में पढ़ने वाले जो लोग होते हैं अठारह उन्नीस साल के, वो अपने आप को बच्चे नहीं समझते, मैंने देखा हूँ। तो वो लोग बोलते हैं कि <laughs> मन ही मन बोलते हैं हम छोटे तो नहीं है, लेकिन ठीक है फिर भी आप बताओ। वो बताता है कि मैं अभी यहाँ से निकल जाऊँगा, तुम लोगों का सब नाम वाम लिख के मैं यहाँ से निकल जाऊँगा, मैं यहाँ पर रुकूंगा तो नहीं किसी भी हालत में। एक चीज़ भलाई के लिए कह रहा हूँ, ये ब्रिज है ना, सामने ब्रिज था, डैम में लगा हुआ ये गेस्ट हाउस है, तो जो सामने वाला ब्रिज है ना जो अपने डैम के ऊपर से गुजर रहा है, अपना गेस्ट हाउस इस तरफ है, उस तरफ मत जाना। किसी भी कंडीशन में कोई भी आवाज़ आए, कोई भी पुकारे, किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो, यहाँ पर पड़े पड़े निपट जाना, लेकिन उस तरफ मत जाना।
ये लोग शॉक्ड, बड़े डरा के बोला यहाँ पर पड़े पड़े मर जाना लेकिन उस तरफ मत जाना। ऐसा क्यों बोल रहा है ये? इन लोगों ने सबकी सबकी हवा टाइट हो गई। हाँ हाँ हम नहीं जाएंगे उस तरफ, बिल्कुल नहीं जाएंगे। नाम वाम लिखा और कमरों के मतलब तीन कमरे इन लोगों को मिले और तीनों कमरों का दरवाज़ा खोल दिया और चार चार के ग्रुप में ये लोग वहाँ पर सेटल्ड हो गए। आधे घंटे बाद वो आदमी वहाँ से निकल गया। इस वक्त रात का समय हो रहा था, लगभग लगभग नौ साढ़े नौ बज रहे थे। आउटर इलाके में है एकदम, मतलब आसपास कुछ ही नहीं, सिर्फ डैम, ब्रिज, गेस्ट हाउस और गेस्ट हाउस के अंदर मौजूद ये बारह बच्चे। बच्चे कह रहा हूँ, अभी जो वीडियो देख रहे होंगे उन लोगों को थोड़ा अजीब लग रहा होगा, लेकिन हाँ ठीक है। अब क्या होता है कि वो जो केयर टेकर है या फिर मैनेजर है जो भी उसको कहो, वो सबको बाय बाय बोल के वहाँ से निकल गया। बोला मैं आज सुबह पाँच बजे तक आ जाऊँगा और पाँच बजे के बाद ही आप लोग यहाँ से निकलना, मेरे आने के बाद आपके भरोसे छोड़ के जा रहा हूँ क्योंकि आपके मामा जी का रेफरेंस आया हुआ है। निकल गया। अब अचानक से जिस रूम में अपना ज्योति प्रकाश है उस रूम का कोई दरवाज़ा खटखटाता है। ज्योति प्रकाश, प्रदीप और दो लड़के और यहीं पर है। इसने दरवाज़ा खोला और दूसरे दो लड़के थे जो बाजू वाले कमरे में थे, वो क्या बोलते हैं, भाई ज्योति हम लोग थोड़ा सा मारने के लिए जा रहे हैं तो टेंशन मत लेना, हम लोग यूं गए और यूं आए, आप समझ रहे ना, मारने जा रहे थे ये लोग। तो ज्योति प्रकाश बोलता है भाई तुम लोग पागल हो गए हो क्या, अपन ये सब करने के लिए आए हुए हैं क्या? तो ये लोग बोलते हैं कि अरे महादेव का प्रसाद है। ज्योति बोलता है यार भगवान को बदनाम मत करो इस चीज से, किसने बोला ये महादेव का प्रसाद है? कौन बोला कि महादेव ये सब करते हैं? हाँ, महादेव ने हलाहल विष पिए थे दुनिया को बचाने के लिए। इतनी भक्ति करते हो तो एक बूंद जरा हलाहल विष पीकर दिखाओ तो मान जाऊं। कब देख लिए तुमने, कहां देख लिए ये चीज महादेव को करते हुए? ऐसा करके ना थोड़ी ज्योति की और वो दोनों लड़कों की बहस हो गई, क्योंकि ज्योति के जिम्मे है भाई पूरी चीज और ये लोग बोल रहे हैं कि हम लोग ये चीज मारने के लिए उस तरफ जा रहे हैं। ज्योति ने बहुत रोकने की कोशिश किया लेकिन वो दोनों लड़के बिल्कुल नहीं रुके, और वो दोनों नहीं रुके ना तो दो लड़के और देखे उन्हीं के रूम के, और वो भी निकल पड़े। और ये जो लड़के थे ना, ये चारों ये ब्रिज के उस तरफ जा रहे थे मारने के लिए। इनको एक अलग लेवल का एडवेंचर करना है यार। कुछ लोग बड़े ही वो होते हैं यार, मैं क्या, मुझे शब्द नहीं मिल पा रहे हैं। अलग लेवल का एडवेंचर करने के लिए ये लोग ये मारने के लिए महादेव का प्रसाद बोल के ब्रिज के उस पार चले गए, जिस ब्रिज के बारे में आने से पहले प्रदीप ने भी बताया था कि यहां पर एक यक्षिणी घूमती है, और बड़े वियर्ड तरीके से इस गेस्ट हाउस के केयरटेकर ने भी बोला था कि चाहे यहां पर पड़े पड़े निपट जाना लेकिन ब्रिज के उस तरफ मत जाना। ये उसी उस तरफ जा रहे थे।
ठीक है भाई, इन लोगों को गए हुए लगभग पंद्रह मिनट हो गए, पता नहीं क्या सीन है यार, पंद्रह मिनट हो गए। अब जो मतलब दो लोग जो थे ना, मतलब दो जो रूम थे वो इस गेस्ट हाउस के ग्राउंड फ्लोर में थे और एक जो रूम था, तीन रूम इनको अलाउट हुए थे। तो प्रदीप वाला रूम यानी अपना ज्योति प्रकाश वाला रूम इधर है और वो चार लड़के जो मारने के लिए गए हुए हैं ब्रिज के उस तरफ वो बाजू वाला था, और जो दूसरे चार लड़के थे ना वो फर्स्ट फ्लोर में थे। तो जो दूसरे चार लड़के थे ना उनमें से एक लड़का किसी वजह से, अब वो वजह क्या थी उसमें अपन जाएंगे नहीं, लेकिन किसी वजह से अपने रूम से बाहर निकला, अपने रूम की वो बालकनी में गया। उसकी बालकनी से पूरा बाहर का नज़ारा, भले ही अंधेरा था लेकिन नज़ारा था, मूनलाइट थी ठीक ठाक, उसको बाहर का नज़ारा दिखाई दिया। उसने क्या देखा कि भाई एक पेड़ है, उस पेड़ के ऊपर कोई तो भी बैठा हुआ है। इसने क्या सोचा कि यार नीचे के चार लड़के ब्रिज के उस पार मारने के लिए गए हुए हैं, हो सकता है उनमें से ही कोई पेड़ के ऊपर बैठ के मार रहा है। इसने सोचा कि क्या सरक वरक गया है क्या, पेड़ के ऊपर बैठ के कौन मारता है, अंधेरे में इतना क्लियर तो नहीं दिखेगा, इतना तो दिख रहा है कि कोई तो पेड़ के ऊपर बैठा है और पूरे इलाके में इन बारह लड़कों के अलावा कोई है नहीं। तो वो लड़के ने सोचा कि वो जो मारने गए हुए हैं उनमें से एक पेड़ के ऊपर बैठा है, तो इसने आवाज लगाया, अबे क्यों बे, ए पेड़ के ऊपर क्यों बैठ के मार रहा है, नीचे आ, गिर पड़ गया तो लेने के देने पड़ जाएंगे। तुम लोग मंदिर आए हो कि ये सब करने के लिए आए हो, समझ में नहीं आ रहा, तुम लोगों को लाना ही सबसे बड़ा गलत डिसीजन था, चल नीचे उतर उतर, उतर। ऐसा बोला है। और जो भी बैठा हुआ था ना भाई वो पेड़ में, ऊपर वाली डाल थी, धड़ाम से नीचे कूदा। हाइट थी, वो पेड़ हाइटेड है और लगभग दस फीट की हाइट से वो नीचे कूदा। ये देखकर घबरा गया, बोला ये क्या शॉट था यार, ये कौन है दस फीट की हाइट से ऐसे धड़ाम से नीचे कूद गया और तुरंत खड़े भी हो गया, उसको कुछ लगा नहीं। अब जो कोई भी था वो इसकी तरफ बढ़ने लगा, क्योंकि इसने बोला नीचे उतर, इधर आ, इधर आ करके ऐसा बोला। और वो जो कोई था ना वो आगे बढ़ने लगा। जब वो पेड़ की छाया से आगे बढ़ा तो इसको समझ में आया ये बढ़ा नहीं भाई बढ़ी है, ये कोई लड़का नहीं हमारे ग्रुप का, ये कोई औरत है। इसका दिमाग खराब हो गया। एक हट्टा कट्टा केयर टेकर जो ना जाने कितने सालों से इस गेस्ट हाउस में काम कर रहा है, उसकी इस इलाके से फटी पड़ी है और वो रात होते से ही निकल जाता है। उसने हमको सतर्क करके गया कि यहाँ से बाहर मत निकलना, चाहे जो हो जाए। ये औरत कौन है, ये पेड़ के ऊपर बैठ के क्या कर रही थी? वो और जब इनके नज़दीक आई, मतलब इनके गेस्ट हाउस के नज़दीक, तो फर्स्ट फ्लोर में खड़ा हुआ लड़का साफ साफ देखा है वो कोई साधारण औरत नहीं है। उसने पूरे लाल रंग का लिबास पहनी हुई है, इतनी बड़ी बिंदी, क्या बोले बिंदा लगाई हुई है, लिपस्टिक चटक लाल, काजल चमकदार, ऐसे ऐसे उसने मस्कारा लगाई हुई है कि उसकी जो आई लैशेज हैं ऐसी घनी दिख रही है, एकदम गोरा बदन, लाल चूड़ियाँ इतनी इतनी, पायल पहनी हुई है जिसकी छन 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 से पूरा इलाका गूंज जा रहा है। उसके आंखों में इतनी ज़्यादा चमक थी कि कोई देखे तो कुछ सेकंड के लिए हिप्नोटाइज हो जाए, बिल्कुल ऐसा हिप्नोटाइज हो जाए। अचानक से ये रियलाइज किया, शिट, ये औरत जितनी खूबसूरत दिख रही है उतनी ही ज़्यादा खौफनाक भी है, क्योंकि उस औरत के दो दांत ऐसे निकले हुए थे और यहाँ से थोड़ा खून बह रहा था। ये देखकर घबरा गया, तुरंत अंदर गया, दरवाजा बंद कर दिया और भागते हुए नीचे वाले फ्लोर के लड़कों के पास गया। दरवाजा खटखटाया ज्योति के रूम का। ज्योति, प्रदीप, जल्दी दरवाजा खोलो। सब बड़बड़ा के नीचे के रूम में तो चार ही लड़के थे, दरवाजा खोले, बोले क्या हो गया? तो इस लड़के का नाम हम सुमित रख देते। तो सुमित, ज्योति, प्रदीप और जो और दो लड़के उनको बताता है, अरे भाई मैंने अपने वाले फ्लोर से नीचे एक बड़ी खतरनाक चुड़ैल को देखा हूं, वो बहुत डरावनी दिख रही है। भाई प्रदीप, जैसा तू बता रहा था वो बिल्कुल सच है, गारंटी वो एक चुड़ैल नहीं, वो एक हाई लेवल की कोई शक्ति है। क्या बोल रहा था तू, क्या है क्या है? प्रदीप बोलता है यक्षिणी, यक्षिणी, मैंने सुना यक्षिणी है वो। बोलता है हाँ होगा, शायद वो यक्षिणी है। भाई मैं सोच रहा था कोई बड़ी खूबसूरत है, लेकिन वो उतनी ज्यादा डरावनी है, चाहे जो हो जाए गेस्ट हाउस से बाहर मत निकलना। और वो चारों क्या फूकने गए हुए हैं ना मारने के लिए, उनको जल्दी बुलाओ फोन करके। ज्योति बोलता है पागल हो गया, शांत शांत, चुप चुप, अंदर आ पहले तू। उनको बुलाना नहीं है, उनको तो इनफैक्ट वहीं पर रोकना है। जो कुछ भी है वो अपने गेस्ट हाउस तक पहुंच चुका है जैसा तू बता रहा है। उन लोग जहां पर है उन लोगों को वहीं रहने दे। फोन करते हैं, फोन किया, हेलो, अरे भाई तुम लोग का मार मूर के हो गया क्या? ज्योति को वो लड़के बोलते हैं हाँ भाई मार के हो गया, हम लोग आ रहे हैं मस्त मजे में। अरे तुम लोग मत आओ, तुम लोग रुको, गेस्ट हाउस के पास हमें कुछ दिखाई दिया है, कुछ बहुत ही खौफनाक, एक हमें भूत चुड़ैल, प्रदीप तूने क्या बताया था, यक्षिणी, यक्ष, यक्षिणी दिखाई दी है, तुम लोग मत आओ। ये लोग बोलते हैं हम तो आ ही गए भाई, गेस्ट हाउस तो हमें नजर आ रहा है। इतने में फोन में जोर से क्या करके चिल्लाने की आवाज सुनाई दी, इनका दिमाग खराब, और फोन कट गया। अब इनके साथ क्या हुआ, जो बाहर चार लड़के हैं उनके साथ क्या हुआ अब मैं बताता हूं। बाहर चार लड़कों के पॉइंट ऑफ व्यू से उन लोगों ने देखे कि गेस्ट हाउस के पास एक औरत ऐसा राउंड मार रही है किसी खंबे का, वो इतना बड़ा खंबा है, गेस्ट हाउस के बिल्कुल बीचों बीच ऐसा राउंड मार रही है। और फिर इनको देखकर जोर से चिल्लाई और वही चिल्लाने की आवाज ज्योति और प्रदीप को फोन में सुनाई दी थी। और इन लोगों का फोन कट गया, डर के मारे इन लोगों ने फोन फान फेंक दिए थे। अब वो चुड़ैल पीछे दौड़ना शुरू करी इनके, ये लोग भाग रहे, गंदा वाला भाग रहे, भाग रहे, भाग रहे। भागने के बाद वो ब्रिज के ऊपर से भाग रहे थे, ये लोग एक ऐसे पॉइंट में पहुंच गए जिस पॉइंट में लिटरली आगे बढ़ने का कोई रास्ता नहीं, रास्ता सिर्फ नीचे दिखाई दे रहा है। वो गहरा सा बड़ा सा डैम, सावन का बारिश होने की वजह से वो डैम में ढेर सारा पानी भी भरा हुआ है। वो चुड़ैल, यक्षिणी, पिशाचनी, भूतनी जो कोई भी थी, इन चारों के पास ऐसे दौड़ के आई ये, इसमें से जो एक लड़का था उसको पकड़ी, उसे गले में सीधे ऐसा और पकड़ के ऐसा उखाड़ दिए, और फिर जो उसका निकला यहाँ से खच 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 करके क्या निकला होगा अंदर का मामला सब उसने है ऐसा करके पूरा चाट डाली है। बाकी के तीन ने रियलाइज किया कि क्या हम अपना भरता बनने का इंतजार कर रहे हैं, यहां से भागो पहली ट्रेन पकड़ के। ये लोग ऐसे भागे हैं ना, ऐसे भागे हैं, ट्रेन की रफ्तार से भागे हैं कि मैं आपको क्या बताऊं। सीधे ये लोग रुके हैं अपने उस गेस्ट हाउस के पास जाकर, रोते रोते अपने सारे दोस्तों को पूरी बात बताएं। एक कमरे में बंद ग्यारह की ग्यारह लड़कों ने पूरी रात काट डाले। सुबह सुबह जब इस गेस्ट हाउस का केयर टेकर आया, उसको पूरी बात बताए, उसने बोला कि मुझे कुछ नहीं मालूम, तुम तो ग्यारह ही आए हुए थे, बारह की क्या बात कर रहे हो। बस इन लोगों ने बोले कि आपने भाई हमारा नाम लिखे थे, नाम देखो। केयर टेकर ने पहले ही उस रजिस्टर का पन्ना फाड़ चुका था। जी हाँ, शायद केयर टेकर जानता था कि ये बारह के बारह लड़के कुछ तो भी कांड कर सकते हैं, कल को कुछ हो गया किसी को तो मेरे ऊपर आएगी, तो मैं वो पन्ना ही फाड़ देता हूँ। ये बात जब आगे तक पहुंची, पुलिस तक पहुंची, इधर उधर पहुंची, तो सभी लोगों ने ये कहा कि चलो एक लड़का तुम्हारे साथ आया था जो भी समझ में नहीं आ रहा है कहाँ है कहाँ नहीं, वो गारंटी भाग लिया है, अपने घर वालों से परेशान होकर किसी लड़की के चक्कर में भाग लिया है। जी हाँ, यही चीज़ दर्ज हुई पूरे मामले में और मामले को क्लोज किया गया। क्या बोल के कि वो लड़की को कोई यक्षिणी, चुड़ैल, पिशाचनी, भूतनी ने नहीं मारी, नहीं खाई है, वो भाग लिया है, वो कहाँ गया नहीं मालूम, वो नेपाल चले गया, ऐसा बोलने लगे लोग। लेकिन सच्चाई तो सिर्फ उन तीन लड़कों को ही पता थी। क्या शॉट हुआ था उस रात, क्या सचमुच में कोई यक्षिणी उनको दिखाई दी थी? दिखाई दी थी तो क्या पकड़ के उनके दोस्त को, चौथे दोस्त को पूरा मामला निकाल के खा गई थी, या फिर उनका दोस्त इसका नशा करके कहीं निकल लिया था? ये रहस्य सिर्फ उनको पता है। ऐसे इस पूरी पूरी घटना की जानकारी मुझे किसी और ने नहीं बल्कि खुद ज्योति प्रकाश ने इंस्टाग्राम पर लिखकर बताया। मैंने जब पढ़ा ना, मेरा दिमाग के पुर्जे खड़े हो गए। मैंने बोला ये क्या है भाई, ये तो दुनिया को बताना चाहिए, कहानी तो सबसे यूनिक कहानी अब तक की। मैं लेकर आ गया आप लोगों के सामने। बस इसी एक नोट के साथ अब इस कहानी का अंत करते हैं। अब तक इस वीडियो को देख लिए तो लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के ऑल के ऑप्शन में क्लिक करना, क्योंकि इसी तरह के हैरान कर देने वाले खौफनाक वीडियोस डेली आप लोगों के सामने लेके आता रहता हूँ। इंस्टाग्राम के लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, क्लिक करके डायरेक्टली वहाँ पर पहुंच जाना। इसी तरह की कोई भी कहानी, टॉपिक या जानकारी आप लोगों के पास भी है तो लिख भेजना, हो सकता है हमारा अगला वीडियो कल आपके हिसाब से बन रहा हो। तो चलिए कल फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।